तो कहिए कैसे हो आप सब तो आज हम डिसकस करेंगे आपकी exercise 13.1 question number 326 तो question number 3 आपका क्या कह रहा है basically अगर मैं आपको कह रहा है तो मैं इसकी book को open करके बैटो बिटा तो पहला question क्या है if one part of red pigment जैसा कि आपको first जैने कि second question में दिया हुआ है यहां पे आपको क्या दिया गिया था red pigments क्या दिया हुआ था red pigments और यहां पे आपका क्या हुआ था parts of base यह चीज़ आपको given थी अब इसी question को थोड़ा सा increase करके इसमें values change करके आपको दे रिया है वो values क्या है यहां पे ध्यान देना बिता और यह आपने हर एक उसमें बनाना है देखो इसने क्या बोला if one part of red pigment तो red pigments मेरे पास कितना अगिया one ठीक है of base red pigments require 75 milliliter of base तो यहां पे base कितना है 75 और यहां पे लिख लेना in milliliter ठीक है in milliliter ठीक है तो इसने यह बोला how much red pigments should we mix with base 1800 milliliter ठीक है तो यहां पे आपको दिया हुए 1800 milliliter और यह चीज़ा आपने क्या करने है find तो मैंने माना let the red pigments let the red pigments be x तो यहां पे मैंने इसको क्या मान लिया बेटा x अगर यह x है तो you know very well कि अगर मैं इसको यह वाली value increase हुए तो in obvious यह वाली value क्या होगी increase होगी ठीक है यह increase हुए तो यह भी increase होगी और increase होगी तो क्या होगो direct proportion में और अगर यह direct proportion तो पहले लिखोगे here red pigments and parts of base are directly proportional are directly proportional ठीक है यह लिखने के बाद फिर आपको पता है तो क्या आज एगा 7 by 75 is equal to x by 1800 उसकी बाद क्या method था using cross multiplication इसकी multiply इसकी साथ 1800 इसको इसके साथ multiply करोगी तो 75 x यह multiply में है यहाँ चाहेगा तो divide में तो कितना आ गया x is equal to 1800 by 75 कर दो सोल यहाँ से आपका क्या आ गया 5 1 बच गई 2 then 5 यहाँ से देखो 5 3 6 and 0 यहाँ से देखो तो 15 to the 30 and 15 for the 60 तो value आपके पास total यहाँ से कितनी बनी 24 तो कितने red pigments की requirement है आपको 24 तो यहाँ पर अंसर आ जाएगा hence red pigments is equal to 24 कितना 24 clear next question question number 4 आपका क्या कह रहा है यह machine in a एक soft ring बनाने की machine है बेटा उसने क्या बोला fills 840 bottles in 6 hours तो सबसे पहले आपको क्या बनाने है table बनाने है तो देखो कैसे लिखोगे आपको क्या क्या दिया हुआ bottles or times तो यहाँ क्या लिखोगे number of bottles तीके और यहाँ क्या लिखोगे time in hours क्योंकि hour की बात हो रही है question number 4 तो उसने क्या बोला बेटा ध्यान से लेखना उसने बोला machine in a soft drink factory fills 840 bottles total कितनी bottles है 840 bottles fills in 6 hours कितने टाइम में 6 hours में how many bottles will be filled by it in 5 hours तो बताना है कि 5 hours में वो कितनी bottle fill करेगा in obvious अगर मैं time को decrease करूँगी तो number of bottles भी क्या होंगी decrease यहाँ पर आपकी common sense चलेगी तो एक चीज की decrease होने से दूसरी चीज भी decrease हो रही है तो यहाँ आपका क्या हो गया direct proportional तो यहाँ पर क्या आएगा let number of bottles be x कितनी मानी x ठीके यहाँ पर क्या लिखोगे here number of bottles and time are directly proportional are directly proportional ठीके तो यहाँ से अगर यह directly proportional में तो क्या लिखोंगी direct proportion में तो 840 by 6 is equal to यह मैंने क्या माना था x is equal to x by 5 gross multiply इसकी multiply इसके साथ so 840 into 5 is equal to 6 into x x की value मेरको निकालनी है यह multiply में है वहाँ चाहेगा तो divide में so x is equal to 840 into 5 by 6 तो यहाँ से 6 बच गये कितने 2 then 6 4 is a 24 and 0 तो कितना आ गया 5 14 5 is a 70 तो कितना आ गया 700 bottles वो fill करेगा कितने time में 5 hours में तो यहाँ पर लिख देना complete hence 700 bottles can be filled in 5 hours कितने time में 5 hours clear now move over next question question number 5 आपका क्या कह रहा है ध्यान से देखना बिटा एक photograph है अभी एक बर question read करते हैं फिर आपके solution प्यारते हैं उसने क्या बोला a photograph of bacteria enlarged 50,000 times 18 सा length of 5 cm सबसे पहले दो चीजे उसने दिये उन दोनों चीजों को लिखो उसने दिया हुए एक bacteria actual length प्लस यहां पर क्या given है enlarged तो यहां पर देखो क्या लिखोगे enlarged ठीके और यहां पर क्या लिखोगे length of bacteria length of bacteria ठीके कितना enlarged कर रहा है 50,000 times ठीके और अगर उसकी length की बात करों तो उसकी length उस time पर कितनी है बेटा 5 ठीके 5 in centimeter centimeter given है तो यहां लिखोगे in centimeter ठीके ऐसे table बनेगी सबसे पहले फिर देखो उसने क्या बोला फिर उसने बोला in the diagram what should be the actual length of bacteria सबसे पहला question what should be the actual length of bacteria तो मैंने यहां पर लिया कि जो actual length मैंने निकालनी है तो मैंने माननी यहां पर पर वो actual length यानि कि यह चीज तो मैंने इसको क्या मानना वन मैंने इसको increase ही नहीं किया जो जी तना है उतना ही है तो यहां से मिर को आप किस की value निकालनी है बिटे यहां से मिर को value निकालनी है आपकी bacteria की तो सबसे पहले यहां पर लिखो पहला question length of bacteria length of bacteria and here it is in direct proportion it is in direct proportion अगर यह direct proportion में है तो क्या लिखोगे 50,000 by 5 is equal to 1 by x तो यहां से कितना आगया इसकी multiply इसके साथ इसकी multiply इसके साथ तो कितना आगया 50,000 is equal to into x is equal to 5 यह multiply में x के साथ मेरको x की तो value निकालनी है तो वहां जाके क्या हुज़े एक डिवाइड में तो it means 5 by 50,000 तो यहां से आगया 10,000 ठीक है it means 1 by 10 raised to the power 4 और इसको उपर लेके जाओंगी तो 10 raised to the power minus 4 cm is your answer इसी के अंदर एक question और पूछा है उसने उसने पूछा बिटा if the photograph enlarge अगर उस photograph what is clear to everyone अब इसी के अंदर एक और table ले देखो इसने क्या बोला यहां पे अगर इस photo को कितना increase कर दिया जाए 20,000 time तो हमने क्या निकालनी है length निकालनी है किसकी bacteria के तो सबसे पहले मैंने यहां पे माना let the length of bacteria be y यहां x मान चुकी यहां मैंने इसको क्या मान लिया y तो यह भी क्या है direct proportion में है same question आपने करना है यहां पे आपका क्या आ जाएगा y centimeter अगर यह direct proportion में तो जो value में को given है उसी की equal रखोंगी तो 50,000 by 5 is equal to 20,000 by y multiply हो जाएगी इसकी multiply इसके साथ इसकी इसके साथ तो कितना बन गया 50,000 by is equal to 20,000 into 5 यह 50,000 multiply में divide में आ जाएगा so 20,000 into 5 by 50,000 तो cancel out 1, 2, 3, 4 ठीके तो 5 से आपका 5 cancel out क्या बचा? 2 तो यहां पे कितना आ गया बिटा आपका 2 centimeter कितना आ गया? 2 centimeter अगर मैंने उसको इतना enlarge किया तो bacteria की length मेरे पास कितनी आई? 2 centimeter clear? next question last यानि कि 6 question आपका क्या गया रहा है? देखो क्या बोला उसने इस question में? जो चीज given है हम उसी को लेके चलेंगे इसने बोला in a model of ship एक ship का आपको model दिया हूँ है model आपने देखे भी होंगे अगर मैं model की बात करूँ तो उसमें चीज़े छोटी छोटी दिखते हैं और in actual जब उनको बनाया जाते हैं तो वो चीज़े बहुत बड़ी हो जाते हैं for example आपने किसी building का model बनाना है तो उसमें चीज़े छोटी छोटी रखोगे कि यह चीज़ यहाँ होगी यहाँ bedroom होगा यहाँ washroom होगा यहाँ पे आपका drawing room होगा तो वहाँ पे सारी चीज़े present होते हैं लेकिन in actual जब आप उसमें चीज़े को apply करते हो बनाते हो तो वो बहुत बड़ी building बन जाती है तो इसने क्या पूला in a model of ship the mast is 9 cm high while the mast in actual ship यहाँ पे देखो दो चीज़े दी हुई है actual length और model length तो यहाँ पे लिख रही हूँ length in model और यहाँ पे लिख रही हूँ length in actual actual में क्या length है और model में आपके क्या length है ठीक है in actual जो length model में जो दी हूँ है in cm और यहाँ पे जो length है वो in meter वो meter में है ठीक है अब यहाँ पर question क्या कह रहा है जहां से देखना देखो इसने क्या बोला 9 cm है तो बेटा आपकी जो mass actual length उसकी 12 m है यहाँ आपके पास 9 यहाँ आपके पास 12 तो question क्या पूछ रहा है if the length of the ship is 98 m then how long is the model ship यहाँ पर उसने क्या बोला अगर जो उसकी length है actual length वो 98 m है तो यह चीज़ आपने find कर ली है तो यहाँ पर लिखोगे let यहाँ पर देखो उसने जो length दी है in actual length यहाँ पर दी है यह आपको दी है 28 तो मैंने माना जो length है किसकी mass की वो कितनी है यह 1 cm यह आपको find out करनी है तो यहाँ से देखो आपको पता है कि अगर यह चीज़ increase होगे तो यह भी increase होगी यह increase है तो यह increase होगी तो obvious यह चीज़ increase होगी clear तो यहाँ से में पर पास क्या आ गया है length of model and actual length actual length of ship are in direct proportion are in direct proportion direct proportion ठीक है, so 9 by 12 is equal to x by 28 अगर cross multiply करूँगी तो इसकी multiply इसके साथ, और यहां से यह इसके साथ 12 into x यह multiply में है, वहां चाहिए का तो divide में, so x is given to be 9 into 28 by 12 ठीक है, तो 3 3's and 3 4's and 4 7's ठीक है, तो कितना आगया, 21 ठीक है, 3 3's are 9 then 3 4's are 12 4 7's are 28, तो 7 3's 21 cm तो यहां भी आपका कितना आजएगा 21 cm तो यह थी आपकी आज की वीडियो, I hope it is clear to everyone and if you like it, then please share and subscribe Thank you so much